So guys, मुझे पता है कि ये आपके साथ भी होता होगा जब आप शुरू शुरू में फेसबुक में ऐड चलाने जाते होगे, मोस्ट ऑफ टाइम C P A के ऑफर जब प्रमोट करने जाते होगे तो आपके ऐड ऐड को disapprove कर दिया गया होगा, राइट। और बहुत सारे ऐसे भी टाइम होते हैं जो हम डिफरेंट प्रोडक्ट्स को प्रमोट करने जाते हैं, वहां हमारे ऐड को disapprove किया जाता है। तो क्यों किया जाता है और इसके पीछे क्या रीजन है और आपको क्या नहीं करना चाहिए, let's go. So my name is T A and you are watching Touhid Ahmad YouTube channel. Subscribe नहीं किया तो मेक श्योर सब्सक्राइब का बटन दबा के बेल का आइकन प्रेस करो ताकि आपको ऐसी इंफॉर्मेशन मिल सके जो जेन्युइन हो। क्या हो? जेन्युइन, रियल हो। क्योंकि गाइज यहाँ पर मिल रही है, मतलब यूट्यूब पे मिल रही है बहुत सारी फालतू इंफॉर्मेशन और मैं देता हूँ यहाँ पर बिल्कुल जेन्युइन इंफॉर्मेशन, रियल, जो आपको हेल्प कर सके। तो गाइज सबसे पहला जो रीजन है कि आपके ऐड को disapprove किया जाता है वो ये है कि अगर आपका लैंडिंग पेज एग्जिस्ट नहीं करता है तो, if landing page does not exist, मतलब कि आपका प्रोडक्ट का जो मेन वेबसाइट है, जो मेन लिंक है, वो किसी लैंडिंग पेज के साथ कनेक्ट नहीं है, तो आपका जो ऐड है, यहाँ पर तीसरा ऐड जो फर्स्ट में दिख रहा है, राइट, तीन चीजें होती हैं, तो ऐड को disapprove कर दिया जाएगा। तो आपका ऐड जो है उसके बीच में लैंडिंग पेज, then आपका प्रोडक्ट होना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अदरवाइज ये एक रीजन होता है जो फेसबुक आपके ऐड को disapprove कर देता है। Next, all upper case. Yes guys, all upper case मतलब जो भी लेटर्स होते हैं उनको आप बड़े फॉर्म में बिग लेटर्स लिखते हो, upper case, small letter and upper case, दो लेटर होते हैं, तो आप क्या करते हो उसको बड़े में लिखते हो। तो इसका भी एक रीजन है। तो गाइज ये भी एक रीजन है जिसके वजह से आपका जो ऐड है उसको disapprove किया जाता है। तो जब भी आप नेक्स्ट टाइम लिखें तो आप क्या करें, ध्यान रखें कि आपका जो पूरा केस है वो अपर ना हो, स्मॉल लेटर लिखो, फिर कैपिटल लेटर लिखो, फिर स्मॉल, फिर कैपिटल, ऐसा करो ताकि आपका जो ऐड है वो अप्रूव हो जाए। Next, using too much special character, मतलब कि जो आप कार्टून बनाते हो, रोने वाला, हंसने वाला, स्माइली एंड ऑल, वो आपको ज्यादा यूज नहीं करना अपने लैंडिंग पेज पे। अदरवाइज फेसबुक सोचता है कि ये एक स्पैम है, ये किस तरह का है, इसका कोई भी फॉर्म नहीं है, प्रोफेशनल नहीं है, because Facebook like professional things. तो प्लीज आप जब भी इस चीज का यूज करें कम से कम करें ताकि आपके ऐड को अप्रूव किया जाए। और मैंने ज्यादा देखा है जो न्यूबीज आते हैं वो लैंडिंग पेज को सजाने के चक्कर में कुछ भी वहां डालते हैं और इसकी वजह से उनकी ऐड अप्रूव नहीं होती है। नेक्स्ट, कॉपीराइट टर्म्स। आपने सुना होगा कॉपीराइट टर्म्स के बारे में, अगर आपको नहीं पता तो यहाँ नीचे में होता है कॉपीराइट टर्म्स किसी भी वेबसाइट में, लैंडिंग पेज पे। इस टर्म्स को आपको बहुत सही से लिखना होता है सही से समझ के कि आपने क्या लिखा है क्या नहीं लिखा है। Because जब भी जो फेसबुक है वो ऐड को देखने जाता है, रिव्यू करने जाता है, तो वो देखता है कि कॉपीराइट टर्म्स में क्या क्या लिखा हुआ है। तो आपका जो कॉपीराइट टर्म है वो बहुत सही होना चाहिए, सटीक होना चाहिए और आपके प्रोडक्ट के बारे में होना चाहिए, जो भी आप प्रोवाइड कराना चाहते हो, जो भी आप फ्री में या कुछ भी आप उसकी ब्रांडिंग करना चाहते हो, तो उसका जो कॉपीराइट है वो बिल्कुल सटीक होना चाहिए। एक लास्ट बचा है, मैं चाहता हूं कि आप कमेंट करके बताओ कि इसमें से कौन सी ऐसी चीज है जो आप मिस्टेक कर रहे हो। Last, click now, buy now, tell now, go now, do now, ऐसे करके कॉल टू एक्शन। अगर आपके लैंडिंग पेज में बहुत ज्यादा कॉल टू एक्शन है तब भी देखा गया है कि जो एफ बी है वो आपके ऐड को disapprove कर देता है। मतलब अगर आपके लैंडिंग पेज में बहुत ज़्यादा कॉल टू एक्शन आपने डाला है तो आपको उसको हटाना पड़ेगा। एक लिमिट में, एक एवरेज लिमिट में आपको वहां पर रखना है ये कॉल टू एक्शन का गेम कि click now, buy now, go now, register now, ये है कॉल टू एक्शन। तो कॉल टू एक्शन का कम से कम आप यूज करें ताकि फेसबुक को लगे हाँ भाई ये बंदा कुछ समझता है, जानता है, टर्म्स एंड सर्विस इसने पढ़ा है फेसबुक का, तभी ये ऐसा लैंडिंग पेज बना रहा है और आपको अप्रूव किया जाए। तो अब आप सोचो कि आपकी गलती, आप कहां पर गलती कर रहे हो, कौन सी गलती कर रहे हो, और देखो अपने लैंडिंग पेज में अगर आपका ऐड बार बार disapprove हो रहा है, और मुझे कमेंट करके जरूर बताओ कि आपने कौन सी गलती की है। इस वीडियो को लाइक करो। बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस वीडियो को देखने के लिए। अगर हो सके तो लोगों के साथ शेयर करो, because ये जो प्रॉब्लम है मैंने देखा है बहुत सारे लोगों के पास है। So please share this video and help them. Thanks for watching. See you next time. Bye bye. Jai Hind.